हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। तो फाइनली कुछ अपडेट्स यहाँ पे निकल कर आ चुकी हैं जो कि मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। और अपडेट्स भी ऐसी वैसी अपडेट नहीं है, बहुत बड़ी अपडेट्स हैं। बोर्ड मीटिंग का जो आउटकम है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। मूडीज़ की तरफ से कुछ चेंजेस करे गए इनकी रेटिंग में, वो मैं आपको बताने वाला हूं। यहाँ पे कितने परसेंट डिस्काउंट पर yes bank जो है वो अवेलेबल है वो मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करूंगा। और साथ के साथ और भी बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो के थ्रू मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक अगर आप देखोगे सारी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जो वन लाख का माइलस्टोन है उसको अचीव कराने में अपनी तरफ से हेल्प करिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कल के मोमेंटम के बारे में जो कि yes bank में देखने को मिला। तो अगर आप मनी कंट्रोल पर देखोगे तो एट पार है, यानी कि सोलह रुपये पर क्लोजिंग है। गूगल पर देखोगे तो आप यहाँ पे देखोगे पंद्रह रुपये पचानवे पैसे, यानी कि थोड़ा सा नेगेटिव मूवमेंट देखने को मिला है। यानी कि ओवरऑल जब हम यहाँ पे गूगल की बातें करते हैं तो डेफिनेटली आज भी मैं नेगेटिव माहौल का ही यहाँ पे जो है वो बताने वाला हूँ, यानी कि पॉइंट थ्री वन परसेंट की गिरावट थी। ओपन सोलह रुपये पर हुआ था और यही कुछ रेंज आपको देखने को मिली थी। अब देखो शॉर्ट टर्म की प्रोफाइलिंग मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो बिल्कुल भी इंप्रेसिव नहीं है। वाई टी डी में बाईस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स हैं, एक हफ्ते में दो परसेंट के हैं, छः महीने में आठ परसेंट, तीन साल में इकतालीस परसेंट, पाँच साल में पचानवे परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स हैं। यानी कि अगर आप देखोगे तो पांच टाइम फ्रेम में आपको नेगेटिव मूवमेंट देखने को मिल रहा है और वहाँ जहाँ आपको जो मोमेंटम पॉजिटिव देखने को मिल रहा है वो उतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है। जैसे कि एक महीने में तीन परसेंट, तीन महीने में पाँच परसेंट, एक साल में अट्ठाईस परसेंट, दो साल में सोलह परसेंट। ठीक है, तो रिटर्न प्रोफाइल उतनी ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं है। कल के वॉल्यूम के बारे में एक बार डिस्कशन करें तो पाँच करोड़ का वॉल्यूम था, जिसमें से करीबन दो करोड़ यानी कि पैंतीस परसेंट के आसपास की डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिली। तो यहाँ पे जो ओवरऑल वॉल्यूम आया वो एवरेज के अकॉर्डिंग कम था, यानी कि वन वीक का एवरेज आठ करोड़ और एक महीने का एवरेज दस करोड़ है, उससे काफ़ी हद तक कम था। तो वॉल्यूम उतना ज़्यादा नहीं आया, इस वजह से मोमेंटम भी नहीं बना। अब शायद ये जो मैं आपको अपडेट्स बताने वाला हूँ उसके बाद कुछ जो बड़ी बड़ी वॉल्यूम है वो आना स्टार्ट हो और उसके बाद से फिर मोमेंटम भी आना स्टार्ट हो जाए। अब सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ कि आखिर जो इनका बोर्ड मीटिंग हुआ है उसमें क्या कुछ चीज़ें हुई हैं। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे लेफ्ट हैंड साइड पे आपको टॉप कॉर्नर पे डेट देखने को मिल रही है, जिसमें आपको मेंशन है तेईस जून दो हज़ार तेईस, ठीक है। और यहाँ पे बीएसई और एनएसई को ये नोटिफिकेशन दिया है, लेटर दिया है। अब इसमें सब्जेक्ट में आप देखते हो तो क्या लिखा है, outcome of the board meeting, ठीक है। तो जो बोर्ड मीटिंग इनकी हुई है उसके आउटकम के बारे में चीज़ें बताई गई हैं। अब यहाँ से इनकी जो एनुअल जनरल मीटिंग होने वाली है अगस्त में, उसमें इन सारी चीज़ों का अप्रूवल लिया जाएगा, यानी कि ये डिसीजंस ले लिए गए हैं, बस अब अप्रूवल की जो है वो रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ा डिसीजन लिया गया है वो ये है कि yes bank बहुत बड़ी फंड रेजिंग करने वाला है, करीबन 2500 करोड़ यानी कि 2500 करोड़ के आसपास की फंड रेजिंग आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है। जो पिछली वीडियोस में मैं आपको बता रहा था कि बहुत सारी कंपनीज के साथ इनकी मीटिंग हो रही है और एक एक दिन में तीन तीन चार चार मीटिंग हो रही हैं, उससे यही लग रहा था कि कुछ बहुत बड़ी चीज़ें हो सकती हैं। और यहाँ पे 2500 करोड़ की फंड रेजिंग जो है वो yes bank करते हुए नजर आने वाला है और ये डेट सिक्योरिटीज़ के थ्रू होगा, जिसमें अगर आप देखोगे तो जो है और बहुत सारी चीज़ों को इंक्लूड किया जाएगा, बट यहाँ पे जो limited to non convertible debentures हैं उनको इंक्लूड नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी अपडेट आई है जिससे आपको पता चल गया होगा कि पुरानी टाइम में जो मीटिंग्स वगैरह हो रही थी उसमें कुछ यही चीज़ें देखने को मिल रही थी। अब यहाँ पे देखो तो एक चीज़ और हुई है, इनकी जो फिर से मीटिंग है, आ, कल आपको फिर से एक मीटिंग देखने को मिली थी पीएनबी इन्वेस्टमेंट सर्विसेज लिमिटेड के साथ। तो ये आप देख पा रहे हो कितनी बड़ी-बड़ी कंपनीज के साथ यहाँ पे मीटिंग हो रही है। पहले भी मैंने आपको बताया था इन्वेस्को के साथ, फिर अमानसा के साथ, फिर अगर आप देखोगे तो और भी बड़ी-बड़ी, अ, जो है कोटक सिक्योरिटीज़ के साथ, इन सब के साथ मीटिंग्स थी। अब यहाँ पे पीएनबी इन्वेस्टमेंट के साथ मीटिंग है, तो डेफिनेटली लगता है कि जैसे अभी 2500 करोड़ वाला यहाँ पे बात की गई है, और भी बहुत सारी चीज़ें आने वाले टाइम में आपको देखने को मिल सकती हैं। तो फिलहाल बोर्ड मीटिंग का फैसला मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ आखिर जो मूडीज़ हैं वो क्या सोच रहे हैं yes bank पर। अब यहाँ पर देख पा रहे होगे कि Moody's affirms Yes Bank's rating financial performance to remain stable over the 12 to 18 months, यानी कि मूडीज़ ने यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इनकी जो डिपॉजिट रेटिंग है और फॉरेन करेंसी इश्यूअर रेटिंग है उसको बी ए थ्री दिया है, यानी कि एक स्टेबल रेटिंग दी है, ना ही पॉजिटिव बहुत ज़्यादा ना ही नेगेटिव बहुत ज़्यादा, यानी कि जो सिनेरियो है वो एकदम स्टेबल चल रहा है, कोई बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन नहीं है। और यहाँ से जो चीज़ें हैं वो 12 से 18 महीने का आउटलुक लेकर चले हैं, यानी कि एक अच्छी रेटिंग माना जाता है। बट अभी ये ज़रूरी नहीं है कि एक पॉजिटिव माहौल तो ज़रूरी नहीं बताया, लेकिन स्टेबल चीज़ें ज़रूर बताई हैं। अब यहाँ पर देखोगे तो Moody's Investor Services on Friday said it has affirmed the Yes Bank rating on the back of expectation that its financial performance will remain stable over the next 12 to 18 months. ठीक है, और बी ए थ्री की यहाँ पे आपको रेटिंग मिलती हुई नजर आ रही है। रेटिंग अफर्मेशन और जो स्टेबल आउटलुक है उसमें बहुत सारी चीज़ों को कंसीडर किया गया है, जिसमें आप देख भी पा रहे होगे। और यहाँ से फिर बोला गया है कि आने वाले 12-18 महीने जो हैं वो डेफिनेटली सही रहने वाले, स्टेबल रहने वाले हैं।
एजेंसी जो एक्सपेक्ट कर रही है कि जो yes bank की एसेट क्वालिटी है वो स्टेबल रहेगी और यहाँ पे इनकी जो लीगेसी प्रॉब्लम है वो शायद रिजॉल्व जो हो चुकी है उसकी वजह से अब इनके जो एसेट हैं उसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। और जिस अकॉर्डिंग इंडिया का जो इकोनॉमिक मोमेंटम है वो भी काफ़ी ज़्यादा सही है, तो वो भी यहाँ पे जो न्यूली ओरिजिनेटेड लोन्स हैं उनको काफ़ी हद तक हेल्प करने वाले हैं। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों को भी यहाँ पे कंसीडर किया गया है। अब जैसे कि मैंने कल अदानी की वीडियो बनाई थी, उस पर रीच थोड़ी सी कम थी, लेकिन मैंने वहाँ पे आपको कुछ अदानी के ऐसे स्टॉक्स ही बताए थे जो कि अपने 52 वीक हाई से पिचासी पिचासी परसेंट डाउन है, 82% डाउन है। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी के बारे में बताया था, अगर आप इंटरेस्टेड होगे तो इस वीडियो के बाद जाके देख लेना। लेकिन अब इसमें देखो UCO bank, you flex, we mart retail, yes bank, Zee entertainment और कुछ और भी ऐसे स्टॉक्स हैं जो कि अपने 52 वीक हाई से काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पर चल रहे हैं। तो यहाँ पे हम जैसे डिस्कशन कर रहे हैं yes bank के बारे में, तो yes bank जो है वो अपने 52 वीक हाई से करीबन 35%, 35% नीचे चल रहा है। यानी कि एक टाइम पे इसमें एक ऐसा मोमेंटम बन गया था कि शेयर जो है वो एक यहाँ से यानी इस मोमेंटम से 35% के भी रिटर्न्स और ज़्यादा दे चुका था, लेकिन अभी काफ़ी ज़्यादा डाउन चल रहा है। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी भी हो सकती है जो कि यहाँ से yes bank में बिलीव करते हैं, उनके ओवरऑल जो मैनेजमेंट है उसमें बिलीव करते हैं, सीईओ की स्ट्रेटजी में बिलीव करते हैं, और यहाँ से जिनको ये लगता है कि yes bank आने वाले टाइम में बेटर परफॉर्म करेगा तो उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है लॉन्ग टर्म के हिसाब से। बाकी किसी भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर डिस्कस करें, वीडियो को केवल नॉलेज के पर्पज से ही देखें। तो वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।